मेरे भाई को हाथ लगाया था उसने।
आज से तेरा किस्सा खत्म और मेरी कहानी शुरू।
तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस चैनल Review Bazaar में एक बार फिर से। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आज रिलीज हुई फिल्म मुंबई सागा के first day box office collections के बारे में और साथ ही साथ बात करने वाले हैं Arjun Kapoor और परिणीति चोपड़ा की फिल्म Sandeep Aur Pinky Faraar के पहले दिन के कलेक्शंस की। इसके अलावा दोस्तों हम बात करने वाले हैं यहाँ पर तेलुगु फिल्म मोसागल्लू के first day box office collection के बारे में और जानने वाले हैं कि इन तीनों ही फिल्मों में आज अपने पहले दिन किस फिल्म ने मारी है बाजी। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा अगर आप भी फिल्मों के दीवाने हैं और बॉक्स ऑफिस पर इन फिल्मों का इंतजार बेसब्री से कर रहे हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं आज रिलीज हुई सबसे बड़ी फिल्म मुंबई सागा के first day box office collections के बारे में, जो कि एक गैंगस्टर क्राइम ड्रामा फिल्म है। इस फिल्म के लीड में दोस्तों आपको बॉलीवुड के handsome hunk John Abraham, Emraan Hashmi, Kajal Agarwal और Sunil Shetty नजर आए हैं। बताते चले दोस्तों आपको कि लगभग साठ करोड़ रुपए के बजट से बनने वाली इस गैंगस्टर क्राइम ड्रामा फिल्म का डायरेक्शन किया है संजय गुप्ता ने और इस फिल्म को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर आज दो हज़ार स्क्रीन पर रिलीज किया गया था। लेकिन दोस्तों कोविड नाइन्टीन के चलते आज कई सारे सिनेमाघर बंद रहे और इसी वजह से मुंबई सागा का जो first day box office collection है वो जितना होना चाहिए था उतना नहीं हुआ। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बताते चलें कि मुंबई सागा जो कि एक एक्शन फिल्म है और बॉक्स ऑफिस पर ऑडियंस को काफी पसंद भी आ रही है। इस फिल्म में दोस्तों John Abraham ने काफी शानदार काम किया है और Emraan Hashmi भी सभी को इंप्रेस करते हुए नजर आए हैं। सुनील शेट्टी सर का इस फिल्म में आपको कैमियो देखने को मिलेगा, लेकिन वो जितनी देर के लिए स्क्रीन पर आते हैं उतनी देर में ही ऑडियंस का दिल जीत लेते हैं। बताते चले दोस्तों आपको कि इस फिल्म को आज मॉर्निंग में इंडियन बॉक्स ऑफिस पर बारह से पंद्रह परसेंट की ऑक्यूपेंसी हासिल हुई थी, लेकिन दोस्तों कोरोना केसेस की वजह से इस फिल्म के आधे से ज्यादा शो कैंसिल हो चुके हैं और यही वजह है दोस्तों कि मुंबई सागा ने अपने पहले दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर चार करोड़ रुपए की कमाई कर पाई है। बताते चले दोस्तों आपको कि मुंबई सागा में आपको John Abraham और Emraan Hashmi के बीच में कुछ बेहतरीन एक्शन सीन्स देखने को मिलने वाले हैं और कुछ स्लो मोशन शॉट्स भी देखने को मिलने वाले हैं जो कि इस फिल्म में काफी अच्छे से फिल्माए गए हैं। इस फिल्म की कहानी दोस्तों वही गैंगस्टर की कहानी है जो कि आप इससे पहले शूट आउट एट वडाला और लोखंडवाला में देख चुके हैं, लेकिन दोस्तों इस फिल्म में आपको इन एक्टर्स का काम अच्छे से देखने को मिल जाएगा। दोस्तों इस फिल्म ने आज अपने पहले दिन वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर साढ़े चार करोड़ रुपए की कमाई की है और दो हज़ार इक्कीस में बॉलीवुड की सबसे बड़ी ओपनर फिल्म का रिकॉर्ड अपने नाम कर चुकी है। वहीं अगर बात करें दोस्तों हम लोग यहाँ पर दूसरी फिल्म Sandeep Aur Pinky Faraar के first day box office collections के बारे में, जिसके लीड में आपको Arjun Kapoor, परिणीति चोपड़ा और पंकज त्रिपाठी जैसे एक्टर्स नजर आए हैं। दोस्तों बताते चले आपको कि इस फिल्म को प्रोड्यूस किया है यशराज फिल्म्स ने और इस फिल्म का डायरेक्शन किया है दीपाकर बनर्जी ने। इस फिल्म का दोस्तों प्रमोशन उस लेवल पर नहीं हो पाया और ना ही इस फिल्म को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास स्क्रीन मिली है। ये फिल्म दोस्तों इंडियन बॉक्स ऑफिस पर सिर्फ तीन सौ स्क्रीन पर रिलीज हुई है, जो कि एक एक्शन क्राइम फिल्म है और इस फिल्म ने आज अपने पहले ही दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर मात्र बीस लाख रुपए की कमाई कर रही है। बता दी चले दोस्तों आपको कि ये फिल्म Arjun Kapoor और परिणीति चोपड़ा के करियर की अब तक की सबसे कम ओपनिंग लेने वाली फिल्म बनी है और बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह से फ्लॉप होने जा रही है। इस फिल्म का बजट है लगभग पच्चीस करोड़ रुपए का और ये फिल्म दोस्तों इंडियन बॉक्स ऑफिस पर एक डिजास्टर फिल्म साबित होगी। वहीं अगर बात करें हम लोग यहाँ पर तेलुगु फिल्म Mosagallu के first day box office collections के बारे में, जिसके लीड में आपको Vishnu Manchu, Sunil Shetty सर, Kajal Agarwal और रूही सिंह नजर आई है। दोस्तों बताते चले आपको कि ये फिल्म दुनिया के सबसे बड़े IT scam के ऊपर बनाई जा रही फिल्म है, जिसका डायरेक्शन किया है जेफरी घी ने और इस फिल्म को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर आज लगभग 700 स्क्रीन पर तेलुगु में रिलीज किया गया है। बताते चले दोस्तों आपको कि आज इस फिल्म को भी ऑडियंस की तरफ से अच्छी ओपनिंग मिली है और इस फिल्म ने भी आज अपने पहले दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 2 करोड़ रुपए की कमाई की है, जो कि दोस्तों एक तरह से अच्छा कलेक्शन माना जा सकता है। हालांकि दोस्तों इस फिल्म को ऑडियंस की तरफ से और क्रिटिक्स की तरफ से कुछ खास रिव्यूज नहीं मिल रहे, इस वजह से दोस्तों ये फिल्म भी इंडियन बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास कमाई नहीं कर पाएगी और बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित होगी। तो दोस्तों आज इंडियन बॉक्स ऑफिस पर जो तीन फिल्में रिलीज हुई है उन तीनों ही फिल्मों में मुंबई सागा ने अपने पहले दिन ज्यादा कमाई की है और उसके बाद नाम आता है यहाँ पर तेलुगु फिल्म Mosagallu का। आपको क्या लगता है दोस्तों अब आने वाली फिल्मों में सबसे बड़ी ओपनिंग कौन सी फिल्म लेगी, सूर्यवंशी, सत्यमेव जयते 2 या फिर राधे? हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा और बॉक्स ऑफिस, बॉलीवुड और सभी फिल्मों के अपडेट्स के लिए आपके अपने चैनल Review Bazaar को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।